kitchen के दस टिप्स एंड ट्रिक्स। नंबर एक, छेना फाड़ने के बाद उससे निकला पानी फेंके नहीं, उसका इस्तेमाल रोटी या पराठे का आटा गूंथने के लिए करें। रोटी पराठे ज़्यादा टेस्टी और मुलायम बनेंगे। नंबर टू, पकौड़े के लिए बैटर बनाते वक्त उसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला दें, पकौड़े ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। नंबर थ्री, पुरानी या बासी ब्रेड को पीस कर एयर टाइट डिब्बे में रख लें। बाद में इसका इस्तेमाल कटलेट या कबाब बनाने में करें, वो टूटेंगे भी नहीं और स्वादिष्ट भी बनेंगे। नंबर फोर, कोई भी मीठी डिश बनाते वक्त उसमें एक चुटकी नमक डालें, इससे स्वाद और ज़्यादा उभर कर आएगा। नंबर फाइव, चावल बनाते वक्त इसके पानी में एक चम्मच घी और कुछ बूंदे नींबू के रस की डालें, इससे चावल खिले खिले और बिल्कुल सफ़ेद बनेंगे। नंबर सिक्स, किसी भी ग्रेवी का स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते वक्त उसमें आधा छोटा चम्मच चीनी डालें। चीनी कैरेमलाइज होकर ग्रेवी को अच्छा कलर देगी और स्वाद भी। नंबर सेवन, पूड़ियों को बेलकर तलने से पहले दस मिनट के लिए फ्रीज में रख दें, इससे वो फ्राई करते वक्त ज़्यादा तेल नहीं सोखेगी। नंबर एट, सूजी को हलवे के लिए भूनते वक्त इसमें आधा चम्मच बेसन में मिला दें, इससे हलवे का स्वाद दुगना हो जाएगा। Number nine, perfect French fries बनाने के लिए आलू को काटकर उन्हें दो से तीन मिनट के लिए पानी में उबाल लें। पानी से निकालकर इन्हें kitchen नैपकिन या टिश्यू पेपर पर फैला दें, जिससे इनका सारा पानी सूख जाएगा। अब इन्हें कॉर्नफ्लोर से डस्ट करके जिप लॉक बैग या एयर टाइट डिब्बे में बंद करके फ्रीज़र में रख दें। ज़रूरत पड़ने पर निकाल कर तुरंत फ्राई करें। नंबर टेन, प्लेन मेयोनीज में हरी चटनी या टोमेटो चिली सॉस या चॉप किया हुआ धनिया पुदीना मिलाकर बिल्कुल नए स्वाद वाला डिप या स्प्रेड तैयार करें।